नमस्कार दोस्तों, Gargi Classes पर आपका स्वागत है। डेट आज की 10 फरवरी 2022। देख लेते हैं Indian Express की important News जो अभी हम इस वीडियो में Discuss करेंगे। देखो, शुरुआत हम कर रहे हैं Explained page से, जिसमें हम तीन आर्टिकल्स देखेंगे। पहला तो Unemployment report card से संबंधित है, बेरोजगारी कितनी बड़ी है हमारे देश में। दूसरा हम देखेंगे कि Starlink, जो एलोन मस्क की कंपनी है Starlink, उसने सैटेलाइट लॉन्च किए और Geomegnatic Storms आने की वजह से Starlink के लगभग 40 से उनचालीस satellites हैं वो डैमेज हो गए, वो काम नहीं करेंगे अब, ठीक है, तो वो जानेंगे मुद्दा। और तीसरा जो आर्टिकल है that is related to government के पास में क्या पावर है, Sentre's State Relation में एक फ्रिक्शन का पॉइंट क्यों बना रहता है गवर्नर के, गवर्नर का, और साथ में ये कि अभी क्या हुआ है। तो ऐसे में ये तीन आर्टिकल्स हैं, तीनों को अब देखते हैं। फर्स्ट आर्टिकल है Unemployment report card. देखो, वेंसडे की बात है, जब बजट सेशन में अभी डिबेट चल रहा है कि जी Unemployment India में कितना है, बेरोज़गारी बढ़ी है, क्योंकि शशि थरूर जी ने ये कहा कि हमारे देश में बांग्लादेश और वियतनाम के कंपैरिजन में बहुत ज़्यादा बेरोज़गारी बढ़ रही है, ठीक है। तो तब राज्यसभा में अपनी तरफ से स्टेटमेंट रिलीज़ हुआ कि लगभग लगभग पच्चीस हज़ार इंडियंस ने सुसाइड किया है अनएम्प्लॉयमेंट की वजह से या कर्जे की वजह से। कब से कब तक? 2018 से 2020 के बीच में। अब आप देख लो कितना ज़्यादा सुसाइड रेट है, बेरोज़गारी और कर्जा, ठीक है। और ये डेटा जो है वो ये शो कर रहा है कि 2020 का साल था ना, उसमें तो ये सुसाइड लेवल और भी ज़्यादा हाईएस्ट पहुंच गया था। कितना? 3548, मतलब साढ़े तीन हज़ार से ज़्यादा लोगों ने सुसाइड कमिट किया 2020 में। और आपको पता है ये टाइम कौन सा था? फर्स्ट वेव आई थी कोविड की और उस टाइम पे एकदम से ब्रेक लगे थे इकोनॉमी के। इसके अलावा अगर देखें तो स्ट्रेस जो है वो लगातार बढ़ रहा है यूथ में, और इसी की वजह से, और इसका मेन कारण क्या है? बेरोजगारी। और इस चीज़ को एक्नॉलेज करने के लिए जो एक एनुअल सर्वे रिलीज़ करती है government, that is periodic labour force survey, उसके तहत ये चीज़ें रिवील हुई हैं। अब देखो, अनएम्प्लॉयमेंट हमारे पूरे देश में ऐसा तो है नहीं कि पूरे राज्यों में एक जैसा फैला हुआ है, अनइवन डिस्ट्रीब्यूशन है, मतलब किसी राज्य में ज़्यादा है बेरोज़गारी तो किसी में कम है। तो ऐसे में अगर हम C M I E, that means centre for monitoring Indian economy के हिसाब से देखें तो हमारे देश में बेरोज़गारी का क्या एक माहौल है। सबसे पहला कि सबसे ज़्यादा बेरोज़गारी किसके बीच में है? यूथ, जो यंग है, जिसको हम हमारी डेमोग्राफ डेमोक्रेसी मतलब हमारे देश के लिए हम डेमोग्राफिक डिविडेंड बोलते हैं, वो ही बेरोज़गारी का शिकार हो रहा है, सबसे बड़ा पॉइंट। दूसरा, जैसे जैसे एजुकेशन बढ़ती जाती है वैसे वैसे फिर बाद में बेरोज़गारी बढ़ती चली जाती है। तीसरा, वुमेन में मेंस के कंपैरिजन में ज़्यादा बेरोज़गारी है। तो ये तीन इंपॉर्टेंट ट्रेंड्स देखने को मिले हैं। तो पॉइंट क्या है, यहाँ से ये इंपॉर्टेंट डेटा है, ये कभी भी कैसे भी काम आ सकता है, ठीक है, तो ये आप ध्यान रखें। अब देखो आगे तो जो पोल बाउंड स्टेट है, फॉर एग्जांपल यूपी, गोवा, यहाँ पे जो इलेक्शन, पंजाब, यहाँ पे इलेक्शन होने वाला है ना, तो वहाँ की डिटेल दी हुई है। तो वहाँ की हम ना देखते हुए अब सीधा फ्रंट पेज की न्यूज़ है अनएम्प्लॉयमेंट से रिलेटेड, वहाँ चलते हैं, कुछ इंपॉर्टेंट डेटा हमें वहाँ से मिलेगा। फ्रंट पेज पे वही टाइटल आप समझ गए, तीस, तीन हज़ार से ज़्यादा डेथ हुई 2020 में सुसाइड की वजह से, ठीक है। अब देखो एनसीआरबी का जो डेटा है, national crime record bureau, suicide का तो देखो उन्हीं के पास में आता है पूरी डिटेल, तो उसके हिसाब से अगर देखें तो आप देख सकते हो कि कर्नाटका में, कर्नाटका में 720 के लगभग सुसाइडल अटेम्प्ट्स देखे गए, सुसाइड की गई 2020 के साल में। फिर दूसरे नंबर पे महाराष्ट्र, फिर तमिलनाडु। तो सबसे ज़्यादा डिस्ट्रेस किस स्टेट में देखने को मिली? कर्नाटका में। इसके आगे अगर देखा जाए तो हमारे लिए इम्पोर्टेंट है, 2020 में सुसाइड कितने किए गए थे? लगभग 1,53,000, जो कि 2019 में कितनी थी? 1.39 लाख। देखो सुसाइड में अभी हमारा मेन फोकस है अनएम्प्लॉयमेंट या फिर जो फाइनेंशियल क्राइसिस होता है ना वो, बाकी उसके अलावा भी बहुत सारे इश्यूज होते हैं जिनकी वजह से सुसाइड कमिट की जाती है। और सुसाइड करने के पीछे आपको पता है कितना मेंटल डिस्ट्रेस होता है, कितना ज़्यादा एक इंडिविजुअल मेंटली इल होता है, तब जा कर के ऐसे कदम उठाता है, ठीक है ना। तो बैंक्रप्सी, अनएम्प्लॉयमेंट, इनडेटेडनेस, कर्जा, ये बहुत बड़ा कारण है जिसकी वजह से हमारे यहाँ पर सुसाइड के केसेस बढ़ रहे हैं। इसके आगे देखें, इसी चीज़ को अगर हम प्रीवियस रिजीम से कंपेयर करें, फॉर एग्जांपल यूपीए के टाइम पे, तो उस टाइम पे 2013 में, ठीक है, ये लगभग आप देख सकते हो कितनी सुसाइड हुई थी, दो हज़ार, दो हज़ार नब्बे के लगभग, 2012 में 1731। तो ये हमारे बेरोज़गारी का जो आलम है वो लगातार बना रह रहा है। इसके आगे देखें, सरकार ने मेंटल डिस्ट्रेस या मेंटल बर्डन को एड्रेस करते हुए अभी फोकस रखा है कि नेशनल मेंटल हेल्थ प्रोग्राम पर ध्यान दिया जाएगा, जिससे कि जो नेशनल लेवल पे है, फिर स्टेट लेवल पे और फिर ultimately district mental health programme, इन पर फोकस किया जाएगा। इससे क्या होगा कि हमारे देश में 692 डिस्ट्रिक्ट्स में अभी इस तरीके से मेंटल पोर्टल ओपन किए जाएंगे, जिससे कि अगर वहाँ पर मेंटल डिस्ट्रेस से रिलेटेड कोई काउंसलिंग लेना चाहे तो वो वहाँ पर एक हेल्प प्रोवाइड की जा सकती है, ठीक है। तो ये mental, national mental health programme और उसी को सपोर्ट करेगा डिस्ट्रिक्ट मेंटल हेल्थ प्रोग्राम, ठीक है। तो ये अपने आप में मेंटल स्टेट बता रही है कि हमारे देश में कितना ज़्यादा मेंटल डिसऑर्डर बढ़ रहा है। इसके लिए आपको पता है बजट में अनाउंस भी किया है कि मेंटल हेल्थ को सपोर्ट करने के लिए लगभग 23 पोर्टल ओपन किए जाएंगे, जिसके बेसिस पे काउंसलिंग की जाएगी, ठीक है ना। ये हमने पहले बात भी की थी बजट टाइम पे। इसके आगे देखें।
सरकार के द्वारा ये बताया गया कि रोज़गार के लिए हमारे पास में बहुत सारी स्कीम्स हैं जो चल रही हैं, जैसे आत्मनिर्भर भारत रोज़गार योजना, नेशनल करियर सर्विस, इसके अलावा prime minister's employ employment generation programme, Mahatma NREGA की हम बात करते हैं, पंडित दीनदयाल उपाध्याय ग्रामीण कौशल्य योजना, दीनदयाल अंत्योदय योजना, national urban livelihood mission, प्रधानमंत्री कौशल विकास योजना, ये सारी स्कीम्स है भाई। इनकी स्कीम्स के बारे में ब्रीफिंग ले लेना एक बार कि रोज़गार के लिए हमारे यहाँ पर कौन कौन सी स्कीम्स चल रही है। इसके अलावा digital India, make in India, Swachh Bharat mission, smart city programme, AMRUT scheme, बोले ये सारे स्कीम्स हैं जिनके तहत एम्प्लॉयमेंट हमारे यहाँ पर जनरेट होता है। रही सही में सरकार ने production linked incentive scheme launch की है, जिससे कि मैन्युफैक्चरिंग कैपेबिलिटीज़ को इंक्रीज़ करेंगे तो और ज़्यादा जॉब अपॉर्चुनिटी क्रिएट होगी। पर जो भी जो बात मैं बताना था वो पहले बता चुका हूँ कि शशि थरूर जी ने लोकसभा में ये बात हाईलाइट पहले ही कर दी कि हमारे देश में बेरोज़गारी वियतनाम और बांग्लादेश के कंपैरिजन में ज़्यादा स्पीड से बढ़ रही है। तो ये अपने आप में बहुत ज़्यादा कंसर्निंग बात है। चलते हैं Explained page पे। नेक्स्ट जो आर्टिकल है that is related to geomagnetic storm की वजह से, Geomegnatic Storms की वजह से स्टारलिंक के लगभग 40 सैटेलाइट्स हैं उनको बहुत ज़्यादा डैमेज हो चुका है। तो ये बात है कि अभी रिसेंटली फरवरी 3 को लगभग 49 सैटेलाइट्स लॉन्च किए गए थे स्टारलिंक के द्वारा, फाल्कन 9 सैटेलाइट जो रॉकेट का सैटेलाइट लॉन्चर रॉकेट का नाम था उससे, और इनका डिप्लॉयमेंट था अर्थ से 210 किलोमीटर की पेरीजी पे। अब पेरीजी और एपोजी ये दो वर्ड्स आपने बहुत सुने होंगे। जैसे अर्थ यहाँ पर है तो अर्थ के चारों तरफ जो भी सैटेलाइट्स है, चाहे वो नेचुरल सैटेलाइट मून की बात करो या फिर जो हम आर्टिफिशियल सैटेलाइट या फिर जो हमारे डिजिटल सैटेलाइट या हमारे टेक्नोलॉजी वाले बेस्ड जो सैटेलाइट्स हैं उनकी बात करें, तो ये चारों तरफ किस तरीके की सर्कल, किस तरीके का पाथ फॉलो करते हैं, एलिप्टिकल। अब उस एलिप्टिकल में से एलिप्टिकल पाथ होने की वजह से दो उसकी फोकीज होती हैं, तो उनमें से किसी एक फोकी पे लोकेटेड होती है अर्थ। अब जहाँ पर आप देखोगे ये सैटेलाइट है, यहाँ पर ये वाला सैटेलाइट इस अर्थ से बिल्कुल क्लोज डिस्टेंस पे है और ये सैटेलाइट जब यहाँ पहुँच जाएगा तो मैक्सिमम डिस्टेंस, तो ये जो पास वाले डिस्टेंस होती है इसको बोला जाता है पेरीजी। पेरीजी, पेरी, पेरी मतलब पास, पी, ठीक है, एपोजी that means distant. तो इस तरीके से ये मिनिमम डिस्टेंस कितनी थी इन सैटेलाइट्स और अर्थ के बीच में, 210 किलोमीटर, और मैक्सिमम कितनी भी हो सकती थी वो हमारे कंटेक्स्ट की बात नहीं है। फिलहाल इतना सही है कि पेरीजी पे 210 किलोमीटर की हाइट पे इसको इनको लॉन्च किया गया था। पर होता क्या है कि अर्थ एटमॉस्फेयर की, अ, मतलब जो सोलर सरफेस है, सन के चारों तरफ में जो फोटोस्फीयर है, वहाँ पर कुछ मैग्नेटिक एक्टिविटीज़ होती रहती हैं।
ठीक है, अब आपको पता है वहाँ पर मेन तो फ्यूज़न का काम होता है, जहाँ पर स्मॉल जो न्यूक्लियस हैं या जो स्मॉल न्यूक्लियस हैं वो मिलकर के एक बड़ी न्यूक्ली बनाते हैं। फॉर एग्जांपल हाइड्रोजन हाइड्रोजन मिलकर के फिर हीलियम बनाता है। और दूसरा वहाँ पर जो मटेरियल है वो किस स्टेज में मिलता है, प्लाज्मा स्टेट में। तो होता क्या है कि वहाँ पर अर्थ सन सरफेस पे जो भी एक्टिविटीज़ हो रही हैं उनके चलते वहाँ से सन के यहाँ से या आप देखोगे एक स्टॉर्म मैग्नेटिक फॉर्म में निकलता है, जिसको हम बोलते हैं C M E, that means coronal mass ejection. ठीक है, तो वो जो सी एम ई मटीरियल है वो क्या करता है, नॉर्मल कंडीशंस में भी निकलता रहता है। अब जैसे सन है तो सन पर तो आपको पता है कितनी ज़्यादा रिएक्शन होती है, कितना हाई टेम्परेचर है, तो वहाँ से मैग्नेटिक स्टॉर्म, मैग्नेटिक फ्लेयर्स, इस तरीके से सोलर विंड निकलती रहती है। अब हमारी अर्थ है उस पर हम क्यों सर्वाइव कर पा रहे हैं, उसका कारण है कि अर्थ के चारों तरफ एक प्रोटेक्टिव शील्ड है, that is magnetosphere. वो मैग्नेटोस्फेयर जो होता है इन सोलर विंड्स को बिल्कुल कंज्यूम कर देता है या उनको डाइवर्ट कर देता है। ठीक है, तो ऐसे में हमारी लाइफ के लिए बहुत इंपॉर्टेंट है, नहीं तो ये सोलर विंड्स अगर डायरेक्ट हमारे सरफेस तक पहुँचे ना तो हम बिल्कुल ज़िंदा ही नहीं रह सके, इतनी परेशानियाँ ये फैला सकती हैं। इसका एग्जाम्पल छोटा सा है कि जब यूँ मान लो कि स्पेस में गए हुए जो भी एस्ट्रोनॉट्स होते हैं ना, और ये सोलर विंड अगर वहाँ से इजेक्ट होकर के पास होती रहती हैं तो उनको हेल्थ कॉम्प्लिकेशंस का सामना करना पड़ता है। तो एग्जैक्टली ऐसा ही कुछ हुआ कि अभी लगभग 40 के लगभग सैटेलाइट्स को स्टारलिंक ने लूज़ कर दिया है। उसके पीछे वजह आपको पता ही है कि कितना ज़्यादा डैमेज हुआ है। तो ऐसे में ये मैग्नेटिक प्लाज्मा जो है वो इजेक्ट हुआ और उसकी स्पीड भी मतलब millions of millions of miles पर पर आवर के हिसाब से होता है, मतलब लाखों कर, लाखों करोड़ों किलोमीटर पर आवर के हिसाब से ये स्पीड से दौड़ती हैं ये जो भी मैग्नेटिक ये जो फ्लेयर निकली है, या फिर आप ये कह सकते हो जो सो, सोलर विंड्स है। ठीक है, तो ऐसे में जो मैग्नेटिक एनर्जी है ये एसोसिएटेड है किसके साथ में, सनस्पॉट। अब सनस्पॉट क्या होता है कि सन का जो सरफेस है उस पर डार्क सर्कल बन जाते हैं, डार्क स्पॉट बन जाते हैं, जिनका टेम्परेचर रिमेनिंग सन के टेम्परेचर, जो सरफेस टेम्परेचर उसके कंपैरिजन में थोड़ा कम होता है, वो कूलर होता है। ठीक है, और वहीं से और ये बाहर का जो एरिया हमें दिखता है उसको हम फोटोस्फेयर बोलते हैं, राइट। तो फोटोस्फेयर का ये पार्ट है, उसमें वहाँ पे ये एक तरीके से डार्क सर, डार्क स्पॉट बनते हैं, ठीक है ना, और इन डार्क स्पॉट से ही ये मैग्नेटिक फ्लेयर्स हैं वो रिलीज़ होती हैं। ठीक है, और वैसे तो देखा जाए तो ये रिलीज़ होने का टाइम कुछ मिनट से लेकर के कुछ घंटों तक का होता है, या फिर कह सकते हो कि ये जो डार्क स्पॉट, सन स्पॉट जो बन रहा है, इसकी लाइफ कितनी होती है, कुछ मिनट से कुछ घंटों की, पर उसमें बहुत एनर्जी वो रिलीज़ कर चुका होता है। तो ऐसे ही 1 फरवरी से 2 फरवरी के बीच में ये सनस्पॉट से मैग्नेटिक फ्लेयर्स हैं, मैग्नेटिक स्टॉर्म है, वो रिलीज़ हुआ और वो जैसे ही सैटेलाइट लॉन्च हुए उसके बाद में उनको हिट कर दिया फरवरी 3 को।
ठीक है। अब ये जो स्पीड है ये बहुत ज़्यादा स्पीड होती है इनकी, ठीक है, ये बात ऑलरेडी हम देख ही चुके हैं, कितनी स्पीड ये बता दिया, millions of miles an hour ये स्पीड होती है इन सीएमई की। सीएमई का मतलब क्या हो गया, कोरोनल मास इजेक्शन, जो कि प्लाज्मा मटेरियल है जो कि सोलर सरफेस से रिलीज होता है, ठीक है ना। और आप यहाँ पर देख सकते हो अर्थ पे इफेक्ट, अर्थ वाला मुद्दा मैं आपको बता ही चुका हूँ पहले कि हमें तो प्रोटेक्ट कर लेती है कि हमारी तरफ तो मैग्नेटोस्फीयर है चारों तरफ, पर जैसे मान लो जो सैटेलाइट्स लॉन्च कर रखे हैं उन पर क्या असर होगा, जैसे जीपीएस है, ग्लोबल पोजीशनिंग सिस्टम, उसमें बिगड़ गड़बड़ हो जाती है जब ये सोलर स्टॉर्म आते हैं ना, और मान लो कि कोई ज़्यादा इंटेंसिटी का सोलर स्टॉर्म आ गया तो वो अगर अर्थ पर जो कम्युनिकेशन का जो भी है उसको बहुत ज़्यादा इम्पैक्ट डालता है। जैसे जीपीएस हो गया, रेडियो, सैटेलाइट कम्युनिकेशन, उनका बहुत असर पड़ता है। या फिर जैसे एयरक्राफ्ट फ्लाइट हो रही है उनका कम्युनिकेशन है वो बिगड़ जाता है। पावर ग्रिड है, क्योंकि यहाँ पर भी तो इलेक्ट्रोमैग्नेटिक सेगमेंट में काम होता है बिजली से संबंधित, ठीक है। स्पेस एक्सप्लोरेशन के लिए निकले रहते हो वो बहुत ज़्यादा वल्नरेबल है। That means जो सोलर स्टॉर्म है इन सब के ऊपर इतना इम्पैक्ट डालता है। अब सवाल यह है कि इसका प्रेडिक्शन नहीं लगाया जा सकता था क्या कि देखो जी अभी तो इतना ही है कि क्या इंटेंसिटी और क्या स्पीड के साथ में मैग्नेटिक स्टॉर्म है वो हमें अराइव कर रहा है, सिर्फ इतना ही पता पड़ता है। अभी ये नहीं पता है कि भाई जो स्टॉर्म है किस पन, किस टाइम पे किस कंडीशन में ओरिजिनेट होता है, उसके बारे में कुछ आइडिया अभी तक नहीं है। स्टॉर्म की क्या स्ट्रक्चर है, कब ओरिएंट, कब शुरू होगा, अगर ये टाइमिंग प्रॉपर पहले पता हो तो शायद ये इतना डैमेज बचाया जा सकता है, ठीक है ना। तो इस केस में अब बात है कि इस पर देखो डेफिनेटली साइंटिफिक रिसर्च की ज़रूरत है। अर्थ को तो मैग्नेटोस्फेयर बचा लेता है, पर बाकी अर्थ के बाहर हम स्पेस में जो एक्टिविटीज़ कर रहे हैं उनके लिए भी फिर बाद में हमारे पास में कुछ एडवांस रिसर्च अवेलेबल होनी चाहिए। तो अब देखते हैं आगे क्या होता है सैटेलाइट्स को प्रोटेक्ट करने के लिए। अगर बेटर फोरका वेदर फोरकास्ट हमारे पास में रहती है तो स्पेस की वेदर फोरकास्ट भी हमारे पास में रहनी चाहिए, जिससे क्या है सैटेलाइट्स को लॉन्च करने का टाइम और जो कोई भी आ, हम रिस्क हो उनका आइडिया लग जाए, ठीक है। तो ये था सोलर स्टॉर्म की वजह से स्टारलिंक के सैटेलाइट्स का डैमेज होना या फिर उनका बिल्कुल इनफंक्शन हो जाना, ख़त्म हो जाना, ठीक है। आगे चले जाते हैं। नेक्स्ट है गवर्नर की पावर, Friction Point, ये सब कुछ। देखो एक तो वेस्ट बंगाल में कॉन्फ्लिक्ट चल रहा है, वहाँ की चीफ मिनिस्टर और वहाँ के गवर्नर, गवर्नर का नाम है जगदीप धनखड़ और चीफ मिनिस्टर आपको पता है ममता बनर्जी। और दूसरी तरफ तमिलनाडु वाला सुबह वाला हमने मुद्दा देखा ही था कि जो नीट एग्ज़ाम है वो स्टेट में कंडक्ट नहीं होने देना चाहती है तमिलनाडु की असेंबली, तो उन्होंने बिल पारित कर दिया गवर्नर के पास भेज दिया, गवर्नर ने मना कर दिया, बोला हम साइन नहीं करेंगे, दोबारा से वो बिल पारित कर दिया, अभी तक भी उस पर असेंट नहीं दी गई है। तो यहाँ पर मुद्दा क्या आ जाता है कि Centre State Relation में गवर्नर का रोल, ठीक है। तो यहाँ पर सबसे पहले तो हमें जानना ज़रूरी है कि क्या कानून है जिसके बेसिस पे गवर्नर और स्टेट के रिलेशंस फाइनलाइज होते हैं। देखो गवर्नर बेसिकली बोला तो ये जाता है कॉन्स्टिट्यूशन में जब हम पढ़ते हैं, वन सेकेंड, कि गवर्नर जो है वो एक ए पॉलिटिकल, that means उनका पॉलिटिक्स से कोई लेन देन नहीं है, क्योंकि कॉन्स्टिट्यूशनल हेड ऑफ स्टेट होते हैं। स्टेट हेड ऑफ स्टेट तो नहीं बोल सकते, मतलब एक तरीके से कॉन्स्टिट्यूशनल राज्य जो होता है ना हमारे, एक तो हेड ऑफ the state होते हैं प्रेसिडेंट जो कि पूरे देश के हेड हैं, और एक गवर्नर की बात करें तो उस तरीके से कॉन्स्टिट्यूशनल लीडर होते हैं वो, राइट। तो उस पॉइंट ऑफ व्यू से अगर देखें तो गवर्नर जो है वो राज्य सरकार में जो काउंसिल ऑफ मिनिस्टर्स है उसकी एड एंड एडवाइस पे काम करते हैं। दूसरी चीज़, गवर्नर को कुछ पावर भी दी हुई है कॉन्स्टिट्यूशन के अंडर में, जैसे कि किसी भी बिल को वो अपनी एसेंट दे या ना दे, उसको रोकें, वो रख सकते हैं अपने पास में, वो उनका उनकी डिस्क्रिप्शन पे काम करता है। पर हाँ, उसके लिए भी कंडीशनैलिटीज़ हैं, आप एक बार ज़रूर गवर्नर का जो चैप्टर है ना वो ज़रूर पढ़ोगे आप, ठीक है। और एक Centre State Relation वाला चैप्टर है वो ज़रूर पढ़ोगे। इससे क्या होगा, दोनों के आपको क्लियरेंस आ जाएगी कि गवर्नर क्या करता है, Centre State Relation में गवर्नर का रोल क्या आता है, और इसके अलावा गवर्नर के रोल को इम्प्रूव करने के लिए और इंडियन फेडरलिज्म को अच्छा बनाने के लिए अलग-अलग जो एक्सपर्ट कमेटीज़ बनाई हुई है, जैसे एडमिनिस्ट्रेटिव रिफॉर्म कमीशन ने क्या रिकमेंडेशन दी है, या पुंची कमीशन ने क्या बोला है, या सरकारिया कमीशन ने क्या बोला है, वो चीज़ें आपको ज़रूर देखनी है। एक बार ये दोनों चैप्टर्स आप पढ़ोगे लक्ष्मीकांत से। आ जाओ। खैर, इसके अलावा गवर्नर के पास में मान लो कि कोई हंग असेंबली आ गई। हंग असेंबली का मतलब किसी भी पॉलिटिकल, एक किसी पॉलिटिकल पार्टी को क्लियर मेजोरिटी, मेजोरिटी नहीं मिल रही है, तो गवर्नर जिसको चाहे उसको बुला सकते हैं, आ, मतलब कि आ जाओ हम आपको वो कराएंगे, मतलब, आ, मतलब शपथ दिला देंगे किसी भी एक पॉलिटिकल पार्टी के लीडर को, और फिर बोल देंगे कि भाई इतना टाइम है, इतने टाइम में आप अपनी मेजोरिटी साबित कर दो। मेजोरिटी का टाइम कितना होगा वो डिटरमाइन करना, तो ये चीज़ें हंग असेंबली में हो जाती है, तब गवर्नर की डिस्क्रिप्शन और बन जाती है। अब देखो बात ऐसी है कि अभी तक बहुत ज़्यादा एक तरीके से डिफरेंस क्रिएट हो रहा है कि गवर्नर का जो रोल है उसको लेकर के क्या हो, क्या रिलेशनशिप होनी चाहिए गवर्नर और स्टेट गवर्नमेंट की, राइट। पर उसमें दोनों जो हैं अपनी लिमिट्स क्रॉस कर देते हैं, जिसकी वजह से ये पॉलिटिकल कॉन्फ्लिक्ट देखने को मिलते हैं। Friction Points की अगर बात करें तो आप देख सकते हो कि कई बार असेंबली को डिसॉल्व करने में भी गवर्नर अपना रोल प्ले करता है। अब ये तो आपको पता होगा कि प्रेसिडेंट है ना, प्रेसिडेंट ऑफ इंडिया, वो गवर्नर की अपॉइंटमेंट करते हैं, और गवर्नर जो है वो प्रेसिडेंट ऑफ इंडिया की प्लेजर जब तक है, वैसे तो पाँच साल के लिए अपॉइंट होते हैं, पर प्रेसिडेंट ऑफ इंडिया उनको कभी भी रिमूव कर सकते हैं। इसका मतलब क्या हो गया, प्रेसिडेंट ऑफ इंडिया कब काम करते हैं भाई, काउंसिल ऑफ मिनिस्टर एट यूनियन, मतलब सेंट्रल गवर्नमेंट में जो काउंसिल ऑफ मिनिस्टर्स हैं उनकी एड एंड एडवाइस पे प्रेसिडेंट काम करते हैं और प्रेसिडेंट ऑफ India he governor को अपॉइंट करते हैं पाँच साल के लिए। इसका मतलब अल्टीमेटली सेंट्रल गवर्नमेंट की पकड़ हुई कि नहीं गवर्नर पे। अब वहाँ पर स्टेट गवर्नमेंट में अगर मान लो कोई दूसरी पॉलिटिकल पार्टी की सरकार है और यहाँ पर यूनियन गवर्नमेंट दूसरी पॉलिटिकल पार्टी की है, तो फिर बाद में खींचतान शुरू हो जाती है। ठीक है, तो ऐसे में असेंबली को डिसॉल्व करना और या फिर मतलब जो सबसे बड़ी पार्टी है उसको छोड़ करके दूसरी किसी पॉलिटिकल पार्टी के लीडर को बुला करके और शपथ दिला देना, फिर बोल देना कि हाँ आप मेजोरिटी साबित करो, तो ये कई Friction Point है। जैसे 2018 की बात करें, जम्मू कश्मीर के उस टाइम पे गवर्नर थे सत्यपाल मलिक, उन्होंने असेंबली को डिसॉल्व कर दिया। उस टाइम पर बहुत सारी पॉलिटिकल पार्टीज मिलकर के गवर्नमेंट बनाना चाह रही थी, किसी भी एक पॉलिटिकल पार्टी को मेजोरिटी नहीं मिली थी, पर फिर वहाँ पर असेंबली डिसॉल्व कर दी, फिर वहाँ पर प्रेसिडेंट रूल अप्लाई कर दिया और उसी टाइम पर फिर सेंट्रल गवर्नमेंट ने मौका का फ़ायदा उठाया और स्टेट को बाइफर्केट कर दिया और आज आपको पता है दो यूटीज़ में कन्वर्ट हो गया जम्मू कश्मीर। फिर आ जाओ नवंबर 2019 में महाराष्ट्र के इलेक्शन हुए थे, उस टाइम पर गवर्नर कौन थे वहाँ के, भगत सिंह कोश्यारी। उन्होंने बीजेपी के उस टाइम के अभी भी लीडर वही है वहाँ पर महाराष्ट्र में, देवेंद्र देवेंद्र फडणवीस, उनको सीक्रेटली बुला लिया, बोला आ जाओ आप तो मैं आपको शपथ दिलाता हूँ। शपथ दिला दी, बोल दिया कि आप अपनी मेजोरिटी साबित कर दो। पता पड़ा कि उनकी सरकार सिर्फ 80 घंटे चली। फिर आपको पता ही है उद्धव ठाकरे ने फिर बाद में कोलिशन क्रिएट किया, ठीक है, एक तरफ तो कांग्रेस और एक तरफ शरद पवार की जो नेशनल कांग्रेस पार्टी एनसीपी और खुद की शिवसेना, और अभी उद्धव ठाकरे वहाँ के चीफ मिनिस्टर चल रहे हैं। तो फिर चीफ मिनिस्टर उद्धव ठाकरे बन गए। अब उद्धव ठाकरे ने देखो उस टाइम पे इलेक्शन लड़े नहीं थे, राइट। अब इलेक्शन नहीं लड़े, चीफ मिनिस्टर बन गए, शपथ दिला दी, सरकार बन गई। पर आपको पता है कि एक इंडिविजुअल छः महीने तक बिना इलेक्टेड कोई भी मिनिस्टर के पोस्ट पे रह सकता है, पर छः महीने के बाद में उसको कहीं ना कहीं अपना इलेक्शन करवा करके या अपनी सीट तो फिक्स करनी पड़ेगी। हाँ, ये बात ठीक है कि महाराष्ट्र में बाई कैमरल सिस्टम है, मतलब स्टेट लेजिस्लेटिव काउंसिल है, स्टेट लेजिस्लेटिव असेंबली है। तो लेजिस्लेटिव काउंसिल में नॉमिनेट होने की बात आई कि उद्धव ठाकरे जो है वो नॉमिनेटेड मेंबर के तौर पे आ जाएंगे, पर उस टाइम पर जो गवर्नर थे कोश्यारी जी, उन्होंने मना कर दिया, बोला मैं नॉमिनेट नहीं करूंगा। फिर बाद में पीएम मोदी से मीटिंग होती है, तब जाके मुद्दा रिजॉल्व होता है। एक ये कॉन्फ्लिक्ट का मुद्दा आ जाए। वेस्ट बंगाल वाला मुद्दा अभी हमने देख लिया। नागालैंड में जब आर एन रवि, जो आज के टाइम पे तमिलनाडु के गवर्नर है, वो नागालैंड के गवर्नर हुआ करते थे, ठीक है, नागालैंड में पीस स्टैब्लिश करने के लिए इंटरलोक्यूटर का काम भी कर रहे थे नॉर्थ ईस्ट में। तो अभी नागालैंड में जब थे वो, तो उन्होंने स्टेट गवर्नमेंट को बहुत क्रिटिसाइज़ किया। सिमिलरली जब सेंट्रल गवर्नमेंट के द्वारा तीन फार्म लॉज लाए गए थे, जिनको बाद में रिपील कर लिया खैर, पर उनको क्रिटिसाइज़ करने के लिए एक असेंबली सेशन बुलाना था गवर्नमेंट ऑफ केरला के द्वारा, पर उस टाइम पे केरला के गवर्नर आरिफ मोहम्मद खान ने मना कर दिया, बोला मैं नहीं बुला रहा सेशन, क्योंकि सेशन को समन कौन कर सकता है, सेंटर में तो कौन करता है पार्लियामेंट में? प्रेसिडेंट, और वहां पर कौन करेगा स्टेट में? गवर्नर। तो गवर्नर ने मना कर दिया, ठीक है। इसी तरीके से 2018 में कर्नाटका में इलेक्शन हो गए थे, तो 15 दिन का टाइम, मतलब बी एस येदियुरप्पा को चीफ मिनिस्टर बनाया गया, तो उनको 15 दिन का टाइम दिया गया कि हाँ 15 दिन में आप अपनी मेजोरिटी साबित कर दो। फिर बाद में मुद्दा सुप्रीम कोर्ट में जाता है, सुप्रीम कोर्ट ने कहा भाई 15 दिन नहीं, सिर्फ 3 दिन के अंदर अंदर फाइनलाइज कराओ, इनके पास मेजोरिटी है कि नहीं। ये देखो ये है, तो ये रिलेशनशिप रही रिसेंट टाइम की। अब सवाल ये है कि क्या करंट सरकार ने ऐसी गड़बड़ें कर रखी है या पहले भी होती थी? जी ऐसा कुछ नहीं है। शुरुआत होती है 1950 के दशक से, जैसे ही पहली, पहला दशक इंडिपेंडेंस के बाद का, उसी में ही गड़बड़ होनी शुरू होती है। जब केरला में पहली बार, मतलब पूरे देश में केरला एक ऐसा स्टेट था जहां पर पहली बार नॉन कांग्रेस गवर्नमेंट आती है और लीडर थे ई एम एस नंबूदिरीपद, ठीक है। और ई एम एस नंबूदिरीपद की सरकार को गवर्नर की रिकमेंडेशन के बेसिस पे हटा दिया जाता है। ये कम्युनिस्ट पार्टी की गवर्नमेंट थी, है ना, और इसको हटा दिया जाता है और फिर बाद में वहाँ पर प्रेसिडेंट रूल लगा दिया जाता है। तो प्रेसिडेंट रूल लगा करके पता नहीं कितनी सरकारों को हटाया गया था 1971 से लेकर के 1990 के टाइम पे। इसका मतलब क्या है, जब सिंगल पार्टी डोमिनेंस की बात आती है तो एक क्वेश्चन बनता है कि भाई सिंगल पार्टी डोमिनेंस थी तो इंडिया में डेमोक्रेसी का, डेमोक्रेसी के लिए क्या कोई एडवर्स इफेक्ट थे? ये क्वेश्चन है, बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। तो इसका, इसके जवाब में जब आप लिखते हो ना कि हाँ एडवर्स इफेक्ट था, इस पॉइंट को आपको एडवर्स इफेक्ट था भी, एडवर्स इफेक्ट नहीं था, दोनों पॉइंट आपको देने होते हैं, ठीक है। पर हम अब यहाँ पर देखें कि जिस तरीके से ये टाइम था ये क्या था, सिंगल पार्टी डोमिनेंस। तो इस टाइम पर कांग्रेस की तरफ से पूरी एक्सरसाइज की जा रही थी सरकारों को डिसॉल्व करने में। जैसे हरियाणा में 1967 की सरकार बीरेंद्र सिंह गवर्नमेंट, इसी तरीके से वीरेंद्र पाटिल गवर्नमेंट 1971 में कर्नाटका की, एम करुणानिधि 1976 की सरकार जो डीएमके की सरकार थी उसको हटा दिया, भैरों सिंह शेखावत की जो गवर्नमेंट थी राजस्थान की उसको, जो शिरोमणि अकाली दल की सरकार थी 1980 में पंजाब में उसको, जनता पार्टी की गवर्नमेंट यूपी उड़ीसा गुजरात और बिहार में 1980 के टाइम पे। ऐसे लंबी लिस्ट है कि जब सिंगल पार्टी डोमिनेंस कांग्रेस की हुआ करती थी तो उन्होंने प्रेसिडेंट रूल लगा लगा करके या सरकार को गवर्नर के थ्रू वहां पर असेंबलीज को डिसॉल्व करवाया था। तो ये सिनेरियो है सिंगल पार्टी डोमिनेंस का। अब देखो बात आ जाती है कि ऐसा हुआ क्यों। तो एक तो क्या एक्सपर्ट्स का क्या कहना है कि गवर्नर को बोला तो गया है कॉन्स्टिट्यूशनल हेड या फिर ए पॉलिटिकल लीडर, बट बेसिकली ये इनकी अपॉइंटमेंट है वो पॉलिटिकल होती है, क्योंकि आपको पता है अपॉइंटमेंट कैसे होती है, अभी हमने देखा। तो दूसरे एक्सपर्ट्स का ये कहना है कि पॉलिटिशियन का एक्सरसाइज बहुत ज़्यादा है। वैसे तो बोला जाता है कि गवर्नर जो है वो एक्टिव पॉलिटिशियन नहीं होने चाहिए, बट रियल सेंस में एक गवर्नर जो है वो एक्टिव पॉलिटिक्स से पिक किए जाते हैं और जैसे उनका गवर्नरशिप का टेन्योर खत्म होता है वो एक्टिव पॉलिटिक्स में पार्टिसिपेट करना शुरू कर देते हैं। जबकि गवर्नर क्या कौन होना चाहिए, एक अपॉलिटिकल ए पॉलिटिकल लीडर होना चाहिए।
दूसरा एक्सपर्ट्स का ये कहना है कि हम चाहे कितना ही हमारे कॉन्स्टिट्यूशन की बड़ाइयाँ कर लें, चाहे कितनी मीठी मीठी बातें कर लें, पर सच बात यह है कि गवर्नर जो है, गवर्नर की जो पोस्ट है या उसकी जो एक्टिविटीज़ है, वो बोला हमारे कॉन्स्टिट्यूशन की एक फंडामेंटल डिफेक्ट है, इसको करेक्ट करना चाहिए। एक्सपर्ट का नाम यहाँ पर आप देख सकते हो आलोक प्रसन्ना, विधि सेंटर फॉर लीगल पॉलिसी, इससे बिलोंग करते ही हैं। ठीक है जी। फिर इसके आगे अगर देखा जाए तो सरकार आ, आ, हमारे यहाँ पर कॉन्स्टिट्यूशन में इम्पीचमेंट को लेकर के भी कोई प्रोविज़न नहीं है, क्योंकि गवर्नर जो है वो प्रेसिडेंट के द्वारा अपॉइंट किए जाते हैं और उसमें एडवाइस कौन करता है, सेंट्रल गवर्नमेंट। तो गवर्नर पाँच साल के लिए अपॉइंट होते हैं और वो अपने ऑफिस में तब तक रहते हैं जब तक प्रेसिडेंट खुश है। Pleasure of president, that means government of India चाहेगी तब तक वो सरकार में बने रहेंगे। अब आप देखो बहुत से कमीशन कॉन्स्टिट्यूट हुए हैं जिन्होंने गवर्नर की पोस्ट के लिए कुछ अपनी रिकमेंडेशन दी। फॉर एग्जांपल 2001 में national commission to review the working of constitution, जो कि chief justice of India, retired chief justice of India M N Venkatachaliah ji की लीडरशिप में अटल बिहारी वाजपेयी जी की सरकार के टाइम पे अपॉइंट किया गया था, और उनमें उन्होंने कुछ रिकमेंडेशंस दी थी कि भाई गवर्नर जो है वो कहीं ना कहीं एक सेंट्रल गवर्नमेंट का एजेंट बन के रह गया है, तो इनकी फंक्शनिंग में चेंजेस आने चाहिए, पर अभी तक उस पर कोई इंपॉर्टेंट इंप्लीमेंट या एक्शन नहीं लिया गया है। फिर इसके आगे गवर्नर की पावर्स हैं, अपॉइंटमेंट है, असेंबली को डिसॉल्व करने का, वो कहीं ना कहीं बोला जाता है कि सेंट्रल गवर्नमेंट जो चाहती है उस हिसाब से काम होता है। अब यहाँ पर आप देख सकते हो administrative reform commission of 1968, ARC first, ARC second तो आपको पता ही है, वीरप्पा मोइली जी की लीडरशिप में कॉन्स्टिट्यूट किया गया था। और दूसरा आप देख सकते हो सरकारिया कमीशन 1988 में, उन्होंने क्लियर अपनी तरफ से बोला था कि जो अपॉइंटमेंट है ना गवर्नर की, उसको केवल काउंसिल ऑफ मिनिस्टर की एड एंड एडवाइस के बेसिस पे केवल प्रेसिडेंट करे तो वो बात ठीक नहीं है। इसकी बजाय एक पैनल कॉन्स्टिट्यूट करना चाहिए और उस पैनल में कौन कौन होना चाहिए, prime minister, home minister, Lok Sabha speaker और, और पर्टिकुलर स्टेट के कंसर्न स्टेट के चीफ मिनिस्टर। वो फिर रिकमेंड करे कि हाँ गवर्नर की अपॉइंटमेंट किसके द्वारा करनी चाहिए। पर अभी तक भी इन जो भी कमीशंस हैं, जो भी कमिटीज़ हैं, उनके द्वारा सजेशन दिए गए हैं ना, उनको कोई इन रिकमेंडेशन को इम्प्लीमेंटेशन में नहीं लाया गया है। तो ये था गवर्नर का पूरा रोल, जो कि अभी कंटेक्स्ट में क्या था, बाकी बहुत ब्रॉड रोल रहता है, वो आपको मैंने बताई दिया, लक्ष्मीकांत से पढ़ लेना। आगे चलते हैं, नेक्स्ट न्यूज़ है देखो श्रीलंका इंडिया रिलेशन से रिलेटेड। श्रीलंका के foreign affair minister G L Peiris, ठीक है, पेरीज, ये अभी इंडिया के विजिट पे आए हुए हैं और दोनों कंट्रीज़ के बीच में बातचीत चल रही है कि एक तो क्लोजर इंटीग्रेशन लाया जाए, Port, energy, tourism, hospitality, pharmaceuticals, इन एरियाज़ में कन्वर्जेंस लाई जाए और फिशरी वाला जो मुद्दा है उसको सॉर्ट आउट किया जाए, फॉरेन मिनिस्टर्स के बीच में प्रॉपर एंगेजमेंट होती रहे, तो ये बात चल रही है। तो देखो अभी बात ऐसी है, श्रीलंका में आपको पता है कितना ज़्यादा डेट क्राइसिस है, कितना ज़्यादा वहाँ पर फाइनेंशियल इश्यूज आ रहे हैं। तो इस केस में इंडिया ने अपनी तरफ से सपोर्ट दिया पहले, तब जाकर के श्रीलंका ने अपनी तरफ से कदम बढ़ाया इंडिया के साथ बातचीत करने के लिए। इंडिया ने अभी क्या दिया है, 500 मिलियन डॉलर्स का एक क्रेडिट लाइन दी है जो हमारा एक्सपोर्ट इंपोर्ट बैंक है उससे, मतलब 500 मिलियन तक का वो एक्सपोर्ट इंपोर्ट से संबंधित जो भी कर्जा है, जो भी अपना सर्विसेज करना चाहता है श्रीलंका, वो ले सकता है। एक बिलियन डॉलर की क्रेडिट लाइन दी है हमने फूड एंड फार्मास्यूटिकल्स में, क्योंकि आज की परिस्थिति में वहाँ पर फूड क्राइसिस भी है और वहाँ पर कोविड जैसी बीमारी है, तो फार्मास्यूटिकल्स की हेल्प। इसके अलावा इंडिया और श्रीलंका इनके बीच में लगभग 515 मिलियन डॉलर का सेटलमेंट होना था, ठीक है, एशियन क्लियरिंग यूनियन के बेसिस पे, है ना, तो उसमें 500 बिलियन ये जो सेटलमेंट था इसको डेफर कर दिया। इसके अलावा करेंसी स्वैप फैसिलिटी दी है लगभग 400 मिलियन डॉलर की। That means Sri Lanka की करेंसी और इंडियन करेंसी दोनों के बीच में लगभग 400 मिलियन डॉलर का लेन देन रहेगा, ठीक है। अब इसमें डॉलर की बेसिस पे भी हो सकता है, इंडिया डॉलर्स भी दे सकता है और अपनी खुद की करेंसी भी दे सकता है, मतलब दोनों कंट्रीज़ के बीच में लेन देन बढ़ेगा। तो इंडिया ने जब ये सपोर्टिव हैंड आगे बढ़ाया ना, तब जाके श्रीलंका ने अपनी तरफ से डिस्कशन के लिए एक रास्ता निकाला है। एक कारण तो हो गया ये। दूसरा कारण क्या है कि United Nations Human Rights Council का एक सेशन आने वाला है। कमिंग सेशन में श्रीलंका को क्रिटिसाइज़ किया जाएगा ह्यूमन राइट्स के वायलेशन को लेकर के, क्योंकि आपको पता है वहाँ पर तमिल्स और जो मुस्लिम्स हैं वो माइनॉरिटी में आते हैं और सिन्हलाज वहाँ पर मेजॉरिटी में आते हैं। तो इस केस में इनकी अभी भी ह्यूमन राइट्स की जो वेलफेयर होनी चाहिए, ह्यूमन राइट प्रोटेक्शन, उसमें श्रीलंका कहीं ना कहीं पीछे है। तो उस केस में 2015 से में श्रीलंका ने कुछ कमिटमेंट दिए थे ह्यूमन राइट्स काउंसिल में, है ना, यूएन में, पर वो अपने कमिटमेंट को पूरा नहीं कर पा रहा है। तो ऐसे में इंडिया का रोल वहाँ पर श्रीलंका के फेवर में हो, ये एक चीज़ श्रीलंका इंडिया से चाहता है। तो ऐसे में इन्होंने ये जो श्रीलंका के फॉरेन अफेयर मिनिस्टर, इन्होंने external affair minister S Jaishankar ji से और अजीत डोभाल जी जो हमारे सिक्योरिटी एडवाइज़र हैं, नेशनल सिक्योरिटी एडवाइज़र, उनसे भी मीटिंग की है। अब इसमें देखो, एक तो दो एयरक्राफ्ट, डॉर्नियर एयरक्राफ्ट हैं, वो इंडिया जो है वो श्रीलंकन मिलिट्री को हैंड ओवर करेगा। आगे देखें, इंडिया के लिए अगर कंसर्निंग बात देखें श्रीलंका में, तो देखो एक तो है थर्टींथ अमेंडमेंट। कारण क्या है कि श्रीलंका के कॉन्स्टिट्यूशन में जो तेरहवां अमेंडमेंट था वो देखो संबंधित है जो माइनॉरिटीज़ है उनके राइट्स से संबंधित, ठीक है, तो उसको कहीं ना कहीं इंडिया अपने लिए कंसर्निंग मानता है। दूसरा 1987 में जो इंडिया ने इंडियन पीस कीपिंग फोर्सेस भेजी थी, ठीक है, आपको पता है राजीव गांधी जी की सरकार के टाइम पे, तो उससे लेकर अभी तक का जो भी चेंजेस है उनको भी कंसिडर किया जाएगा।
आज के टाइम पे India के लिए कंसर्न क्या आपको पता है, चाइना की जो डोमिनेंस क्रिएट हो रही है श्रीलंका में, क्योंकि सीधी सी बात है कि इंडियन ओशियन में India की हमेशा से डोमिनेंस रही है और वहाँ पर अगर चाइना अगर अपनी पकड़ बनाए जिससे कि हमारे टेंशन्स हैं, तो उस केस में हमारे लिए तो कहीं ना कहीं कंसर्निंग बात है ही। इसके अलावा अगर देखें तो डॉर्नियर की हम बात कर चुके हैं। ये जो डॉर्नियर, अ, हेलीकॉप्टर हम दे, एयरक्राफ्ट जो हम दे रहे हैं, ये ट्विन इंजन है जो कि इंडियन नेवी, कोस्ट गार्ड और इंडियन एयरफोर्स के पास में अवेलेबल है। और इसको मैन्युफैक्चर कौन करता है? हिंदुस्तान एरोनॉटिक्स लिमिटेड। हाँ, इसकी डिज़ाइनिंग का काम किसका है? स्विस कंपनी है आर यू ए जी। इसका मतलब ये कोलैबोरेशन हो गया एक तरीके से, ठीक है ना, कि डिज़ाइन इसकी है और मैन्युफैक्चरिंग हॉल कर रहा है, ठीक है। और मेक इन India प्रोग्राम का ये अपने आप में एक शो पीस है और उसी के तहत ये डॉर्नियर एयरक्राफ्ट जो है हम श्रीलंका को दे रहे हैं, ठीक है। इसके आगे अगर देखें, India से एक्सपेक्ट किया जा रहा है कि 15 मिलियन डॉलर का एक फंड अलोकेट किया जाएगा जिससे कि बुद्धिस्ट टेम्पल को वहाँ पर रिफर्बिश किया जाए या फिर उनको जो भी डैमेज है उसको एक तरीके से रिपेयर किया जा सके। इसके आगे अगर देखें तो डिप-, बिम्स्टेक की मीटिंग श्रीलंका है वो होस्ट करने वाला है। बिम्स्टेक के बारे में UPSC पॉइंट ऑफ व्यू से पढ़ लेना भाई, ठीक है ना। देखो 2014 की जब ओथ सेरेमनी थी ना प्राइम मिनिस्टर नरेंद्र मोदी जी की, तब तो सार्क के लीडर्स को बुलाया था। फिर उसके बाद में सार्क अच्छे से नहीं काम कर पाया तो 2019 में बिम्स्टेक के लीडर्स को बुलाया गया था, ठीक है, ओथ सेरेमनी में। तो बिम्स्टेक के बारे में पढ़ लेना। आपकी बार श्रीलंका होस्ट कर रहा है जो कि हाइब्रिड फॉर्मेट में ये मीटिंग होगी। हाइब्रिड का मतलब कुछ लीडर्स हैं वो तो इन पर्सन प्रेजेंट होंगे, तो ऐसे में श्रीलंका एक्सपेक्ट कर रहा है कि हमारे प्राइम मिनिस्टर इन पर्सन वहाँ पर इस मीटिंग को अटेंड करने के लिए जाएंगे, ठीक है। और बाकी वर्चुअल जो कॉन्फ्रेंस के थ्रू है वो भी अटेंड करेंगे बाकी मेंबर्स हैं जो, ठीक है। यूएनएचआरसी का सेशन ऑलरेडी हम बात कर ही चुके हैं। तो मेन मेन जो चीज़ें थी वो हमने देख ली, आगे चलते हैं। अब हम आ गए इकोनॉमी पेज पे। देखो सरकार अपनी तरफ से क्लाइमेट चेंज को कंट्रोल करने के लिए बहुत कोशिशें कर रही हैं, स्टेटमेंट भी बहुत आ रहे हैं, पर क्लाइमेट चेंज के लिए जो फंड अवेलेबल हैं उनके लिए अलोकेशन लगातार डिक्लाइन कर रहा है पिछले 5 सालों से। और ये अलोकेशन यहाँ पर आप देख सकते हो कि जो, जो आ, आप देख सकते हो यहाँ पर एन ए एफ सी सी, इसके लिए बजटरी अलोकेशन 115 करोड़ रुपए से घटता हुआ अब कितने आ गया, 27.76 करोड़ रुपए, डिक्लाइन कर रहा है लगातार। चलिए अब देखते हैं मुद्दा क्या है। देखो बजट में अलोकेशन की बात कर दी, फिर भी उसके बावजूद भी national adaptation fund on climate change N A F C C ये कब लॉन्च हुआ था, क्या प्रोग्राम है, वो सारा आप मुझे कमेंट बॉक्स में बताओगे या कम से कम पढ़ तो लेना आप लोग, ठीक है। तो इसमें पिछले 5 सालों से फंड की अलोकेशन है ना इस national adaptation fund on climate change, ये एक तरीके से सेंट्रल सेक्टर स्कीम है, that means 100% funding central government के द्वारा दी जाती है। तो इसमें अलोकेशन लगातार डिक्लाइन कर रहा है, जो कि 115 करोड़ से जो कि 2017-18 में था उससे डिक्लाइन करता करता आपको अभी पता है कितना हो गया, 27.76 करोड़ दिसंबर 2021 तक। अब देखो बात ऐसी है कि एक तरफ तो हम चाहते हैं कि क्लाइमेट को चेंज को कंट्रोल करें, पर दूसरी तरफ अगर देखें तो सरकार का एलोकेशन कम होगा तो कितनी टेंशन की बात है। तो सरकार ने इसके लिए क्या कोई प्रोविज़न किए हैं या नहीं किए, उसमें मुद्दा आ जाता है कि हमारा जो अभी बजट सेशन चल रहा है इसमें अनाउंस हुआ है बजट में जो फाइनेंशियल ईयर 2023 बोला जाएगा इसको, 2022-23 को, ठीक है ना। तो मेन एम्फेसिस किया गया है कि सरकार जो है वो आरबीआई के through sovereign green bonds release कराएगा। इसका मतलब क्या हो गया कि मान लो ग्रीन प्रोजेक्ट्स काम लॉन्च करने हैं सरकार को, मतलब ऐसे इंफ्रास्ट्रक्चर डेवलप करना है जिसमें कि कार्बन एमिशन मिनिमम हो, ठीक है। तो उस प्रोजेक्ट को कंप्लीट करने के लिए पैसे चाहिए होंगे, पैसे कहाँ से आएगी? अब सरकार खुद अपने पॉकेट से ना दे करके सरकार ने दिमाग क्या लगाया कि अब मार्केट में आरबीआई के थ्रू ग्रीन बॉन्ड्स हैं, सोवरन बॉन्ड्स हैं, वो रिलीज़ करेंगे, जिससे कि लोग क्लाइमेट चेंज के लिए अट्रैक्टेड फील करेंगे और उन बॉन्ड्स को खरीदेंगे और वो इन्वेस्टमेंट के तौर पे उधार में दिया जाएगा पैसा उस प्रोजेक्ट को। अब वो प्रोजेक्ट धीरे धीरे टाइम के साथ में उन बॉन्ड्स को रीपे करेगा, मतलब उधार दिला रही है सरकार, गारंटी लेगी बस कि आप उधार दो, काम हो जाएगा। तो इस तरीके से सरकार ने क्या किया है कि भाई हम बजटरी एलोकेशन ना देते हुए हम आपके लिए बोरोइंग प्रोग्राम पे फोकस करेंगे, उधार दिलाया जाएगा और प्रोजेक्ट टू प्रोजेक्ट। तो ये है तरीका यहाँ पर अभी, ठीक है। तो बजटरी एलोकेशन तो कम हो गया, बट सरकार का जो क्लाइमेट पुश है उसमें कोई अपनी तरफ से कमी नहीं आ रही। इसका मतलब फाइनेंस में ब्लेंडिंग हुई कि नहीं, एक तरफ तो खुद से ग्रांट दे दिया और दूसरी तरफ मार्केट से उधार भी करवा देगी आरबीआई के थ्रू, ठीक है ना। इसमें नाबार्ड का भी रोल आएगा, प्राइवेट सेक्टर का भी रोल आएगा, ठीक है। यही चीज़ें बताई जा रही है, ठीक है। इस पर बाकी तो यही था मेन मेन। ये national action plan on climate change और national adaptation fund on climate change, ये दोनों के बारे में आप एक बार ज़रूर पढ़ोगे। ये शंकर IAS की बुक में या जो भी आप एनवायरनमेंट की बुक पढ़ते हो ना, उसमें अच्छे से दिया हुआ है, ठीक है। तो ये मुद्दा भी हमारा कवर हो गया। आगे देखें, सरकार के द्वारा अभी एक नोटिफिकेशन रिलीज़ किया गया जिसमें यह है कि ड्रोन इंपोर्ट है उसको तो रोका जाएगा, छोड़ करके डिफेंस रिसर्च एंड डेवलपमेंट इनके लिए। मतलब सीधी सी बात है कि ड्रोन की हम मैन्युफैक्चरिंग करके हमारे खुद के प्रोडक्ट को बेचना चाहते हैं। दूसरी चीज़, हाँ, जो ड्रोन के लिए जो इक्विपमेंट काम में आते हैं ना, उनके इंपोर्ट पे बैन नहीं लगाया है। तो मेड इन India जो हमारा टारगेट है उसको प्रमोट करना। और ये रिलीज़ किसने किया notification? Director general of foreign trade के द्वारा, ठीक है। तो इससे क्या होगा, डोमेस्टिक मैन्युफैक्चरिंग ड्रोन्स की वो बढ़ेगी। वही बात है, रॉ मटेरियल मंगा लिया और फिनिश्ड गुड है वो बेचेंगे, वो वाली बात है। इसके लिए 120 करोड़ रुपए की प्रोडक्शन लिंक्ड इंसेंटिव स्कीम है, वो भी चल रही है, आपको पता है, ठीक है। तो ये है मुद्दा। इसके आगे देखें, वर्ल्ड पेज पे अगर नज़र डालें तो रशिया जो है वो बेलारूस में मिलिट्री ड्रिल करने वाला है।
ठीक है जी, ये तो होता रहेगा। अब लड़ाई तो पता नहीं क्या है क्या नहीं सीन, बाकी फ़िलहाल तो टेंशन वाली सिचुएशन है। क्वाड को लेकर के चाइना ने स्टेटमेंट दिया है कि भाई कोई भी ग्रुपिंग इस तरीके के काम ना करे जिसकी वजह से जो रीजनल कंट्रीज एंड रीजनल स्टेट्स हैं उनके बीच में टेंशन क्रिएट हो। अब इसमें आपको पता है क्वाड है, क्वाड में मेंबर कौन है, एक तो इंडिया और एक जापान, सीधा इन दोनों का लिंक है और ऑस्ट्रेलिया से भी कहीं ना कहीं लिंक है। तो इस केस में चाइना का ये स्टेटमेंट है कि भाई क्वाड जैसे ग्रुप जो हैं वो हमारे रीजनल जो पीस है उसको परेशान ना करे, उसको ख़त्म ना करे, क्योंकि हमारे जो फॉरेन अफेयर मिनिस्टर है वो ऑलरेडी पहुंच चुके हैं। जो यूएसए के जो secretary of state, that means USA के जो फॉरेन अफेयर मिनिस्टर हैं हम कह सकते हैं, वहाँ पर क्या होता है, एडमिनिस्ट्रेशन चलता है, ठीक है ना। तो प्रेसिडेंशियल सिस्टम और पार्लियामेंट्री सिस्टम ऑफ डेमोक्रेसी, इसके बारे में एक बार ज़रूर पढ़ लेना, आपको बहुत कुछ समझ में आएगा। यूएसए के सिस्टम में और हमारे सिस्टम को कंपेयर कर लेना, ऐसा एक टॉपिक भी है जीएस पेपर टू में। आपको पता है कि इंटरनेशनली जो भी कॉन्स्टिट्यूशनल स्टेटस है तो हमारे कॉन्स्टिट्यूशन को अलग अलग कॉन्स्टिट्यूशन से कंपेयर करवाया जाता है और ऐसे क्वेश्चन सीधे भी आते हैं, और शायद अब की बार आया भी है जीएस पेपर टू में, कंपेयर कराया है इंडिया के कॉन्स्टिट्यूशन को और शायद यूएस का कॉन्स्टिट्यूशन था, जापान का, यूएस का कॉन्स्टिट्यूशन से, हाँ अभी याद आ गया, फंडामेंटल राइट्स वाला जो पार्ट है ना उसको कंपेयर करवाया गया था यूएसए से। हमारा जो फंडामेंटल राइट का जो प्रोविज़न है हमने लिया ही यूएसए के कॉन्स्टिट्यूशन से ही आइडिया, पर हाँ हमारी वैल्यूज़ को ध्यान में रखते हुए हमने ये बनाया। वहाँ पर बिल ऑफ राइट्स बोला जाता है इसको, ठीक है ना। तो ऐसा क्वेश्चन आते रहते हैं। इमरान खान ये बोल रहा है, बोल रहे हैं कि भाई पाकिस्तान जो है वो एक इंस्ट्रूमेंटल रोल प्ले करेगा चाइना और यूएस को पास में लाने का। चलो बहुत अच्छी बात है। बस यही थी मेन मेन न्यूज़, ज़्यादा और कुछ काम है नहीं, ठीक है। डिस्कशन में जो भी था वो हमने देख लिया, कुछ बच गया हो तो देख लेना भाई। Okay, thank you.